Hired का क्या अर्थ होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Hired का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जिसे हायर किया गया हो या जो हायर किया गया हो उसे एडजेक्टिव के रूप में हम Hired कह सकते हैं। इसके अलावा Hired जो है वो हायर का past tense और पास्ट पार्टिसिपल होता है, यानी कि हायर की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Hired. और हायर का अर्थ होता है किराए पर लेना, किराए पर देना, भाड़े पर रखना, भाड़े पर लेना या नौकरी पर रखना। तो जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि हमने परिवहन के लिए एक वैन किराए पर ली, तो आप कहेंगे we hired a van for transport. We hired a van for transport. या अगर आप ये कहना चाहें कि हमने पहाड़ों में ले जाने के लिए एक गाइड किराए पर लिया, तो आप कहेंगे we hired a guide to take us up into the mountains. We hired a guide to take us up into the mountains.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।